सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा से एसपीजी सुरक्षा वापस लेने के बाद कांग्रेस आज जंतर मंतर पर प्रदर्शन करेगी और इस प्रदर्शन में कांग्रेस के हजारों कार्यकर्ता हिस्सा लेंगे। कांग्रेस की मांग है कि तीनों को सुरक्षा एसपीजी मुहैया कराई जाए। इससे पहले कांग्रेस के सांसद इस मुद्दे को जोरदार तरीके से संसद भवन में भी उठा चुके हैं। वहीं कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा था कि इस मुद्दे पर सरकार को जवाब देना चाहिए। लोकसभा में अधीर रंजन चौधरी ने कहा था कि सोनिया गांधी, राहुल गांधी सामान्य लोग नहीं हैं जिन्हें सुरक्षा मिली हुई है। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने भी गांधी परिवार से एसपीजी की सुरक्षा वापस नहीं ली थी। अधीर रंजन ने कहा है कि साल उन्नीस सौ इक्यानवे से 2019 तक nda दो बार सत्ता में आई है, लेकिन कभी भी एसपीजी की सुरक्षा वापस नहीं ली गई। फिलहाल गांधी परिवार की सुरक्षा में सीआरपीएफ के जवान तैनात हैं। वहीं गांधी परिवार को जेड प्लस सुरक्षा मिली है। तीनों सदस्यों की सुरक्षा में कुल छह कंपनियां तैनात हैं, यानी कि करीब 600 जवान। इससे पहले पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की भी एसपीजी सुरक्षा हटा ली गई थी और उन्हें जेड प्लस सुरक्षा दी गई थी। तो जिस तरह से सरकार ने सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा से एसपीजी सुरक्षा को वापस ले लिया है, उसके खिलाफ सरकार पर हल्ला बोलेगी कांग्रेस। आज जंतर मंतर पर ये प्रदर्शन होगा, जहां पर कांग्रेस के तमाम कार्यकर्ता, यहां पर तमाम जो नेता है वो इस दौरान वहां पर मौजूद रहेंगे और सरकार को घेरा जाएगा। तो इससे पहले आपको बता दें कि संसद का जिस तरह से शीतकालीन सत्र चल रहा है, उस दौरान भी एक नोटिस यहां पर एसपीजी सुरक्षा को हटाए जाने को लेकर दिया गया। अधीर रंजन चौधरी ने भी यहां पर कहा कि अब तक यहां पर इस तरह का मामला सामने नहीं आया गया है, तो फिर आखिरकार किस वजह से ये एसपीजी सुरक्षा वापस ली गई है।